सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे हैं NEET PHYSICS के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हैं, PYQ जिनको कहते हैं आप, इस वर्ड से आप नोन होंगे, उसके क्वेश्चंस अपलोड कर रहे हैं। चैप्टर है electrostatics potential and capacitance. Funda clear होगा चैप्टर का तभी आप इसकी तैयारी कर रहे होंगे, ठीक है। हम एक वीडियो में एक एक क्वेश्चन अपलोड कर रहे हैं जानबूझ करके, नहीं इसलिए नहीं कि नंबर ऑफ वीडियोज बढ़ जाएं, इसलिए कि आप थोड़ा थोड़ा तैयार करते रहें। देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन PMT 2005 का है। पहले क्वेश्चन डिस्कस करते हैं फिर आंसर की बात करते हैं। तब तक आप क्वेश्चन देखिए, आपके सामने फ्लैश हो रहा होगा। लिखा है as per this diagram a point charge plus Q is placed at the origin O, यानी एक एक्स वाई एक्सिस बनी हुई है, उसके origin पर एक चार्ज प्लस क्यू रखा गया है। Is placed at origin O, work done in taking another point charge minus capital Q, यानी एक माइनस क्यू चार्ज को ए पॉइंट जिसका कि कोऑर्डिनेट जीरो कामा ए है से बी पॉइंट जिसका कि कोऑर्डिनेट ए कामा जीरो है तक ले जाया गया अलॉन्ग द स्ट्रेट लाइन, कि स्ट्रेट लाइन द्वारा ले गया, ले जाया गया। तो यहाँ से यहाँ तक ले जाने में आपको Work done निकालना है, ठीक है। डायग्राम समझ में आ गया होगा। अब क्वेश्चन पे आते हैं, देखो क्या कह रहा है। सोल्यूशन जब देखा जाए, एक कोऑर्डिनेट सिस्टम बना हुआ है, एक्स एक्सिस बना है और वाई एक्सिस बना है, ये origin है और यहाँ पर एक चार्ज प्लस क्यू रखा हुआ है। एक कैपिटल माइनस क्यू चार्ज इस पॉइंट पे था, बी पॉइंट पे, ए पॉइंट पे, जिसका कोऑर्डिनेट है जीरो कामा, यहाँ रख देते हैं, जिसका कोऑर्डिनेट है जीरो कामा ए, इस ए पॉइंट का कोऑर्डिनेट है। तो ये तो कंफर्म हो गया कि यहाँ से लेकर के यहाँ की दूरी ए होगी, और इसको एक straight path के द्वारा बी पॉइंट तक लाया गया है और इसका कोऑर्डिनेट है ए कामा जीरो, ये भी कंफर्म हो गया, ये दूरी भी ए रही होगी। तो कहते हैं ए से बी तक जाने में कितना वर्क करना पड़ेगा। पहले तो वर्क क्यों करना पड़ेगा? वर्क इसलिए करना पड़ेगा कि किसी भी, भाई यहाँ एक चार्ज रखा हुआ है, इसने अपने चारों ओर एक भौकाल टाइट कर रखा हुआ, भौकाल बोले तो इलेक्ट्रिक फील्ड, उस इलेक्ट्रिक फील्ड में एक तीस, दूसरा चार्ज है माइनस क्यू, वो मूव कराया जा रहा है, तो इसका मतलब इस पर फोर्स लगेगा, तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट वर्क होता है। लेकिन हम पोटेंशियल से काम चलाएंगे। आप ये कहेंगे भाई ए से बी तक जाने में जो वर्क करना पड़ेगा वो फॉर्मूला होता है जो चार्ज ले जाया गया इंटू जितना पोटेंशियल डिफरेंस है, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस का जो डेफिनेशन होती है वो होती है W अपान क्यू, जो क्यू ले जाया गया, यहाँ पे विद साइन लिखते हैं। तो देखिए माइनस क्यू, पोटेंशियल डिफरेंस किसकी वजह से, इसकी वजह से, यानी कि final potential difference, final potential minus initial potential निकाल दो।
तो आएगा one upon four pi epsilon naught Q upon B पे है तो दूरी ओ बी लिखी जाएगी और minus one upon four pi epsilon naught Q upon O A लिखी जाएगी। आपको साफ साफ दिख रहा है कि O A is equal to O B है, तो ये वैल्यू सेम हो गई ना, तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो Work Done जीरो हो जाएगा। यानी चूंकि यहाँ से यहाँ तक, यहाँ पर और यहाँ पर पोटेंशियल सेम है, और आप जानते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड एक कंजर्वेटिव फील्ड होती है, चार्ज को किस रास्ते से लाया जा रहा है उससे वर्क से कोई मतलब नहीं है, वर्क इनिशियल और फाइनल पोजीशन पर डिपेंड करता है, इसलिए वर्क यहाँ पर जीरो होगा। ठीक है, तो इसका option number A is the correct answer. तो this question was in PMT 2005। Okay, thank you. Next in the next video. Thank you.